Hello friends, welcome to A twenty four knowledge A official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Rajasthan staff selection board Jaipur की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के online form fill up process के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है ये फ्रेंड्स आपके यहाँ पर RSMSSB VDO means Gram Sewak post के लिए इनवाइट किया गया है और आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। मोबाइल से आप कैसे इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे इसके बारे में हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको आना होगा इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर, जो कि फ्रेंड्स है आपके SSO portal means Rajasthan single sign on की वेबसाइट। यहाँ पर फ्रेंड्स सबसे पहले आपको एक ऑप्शन मिलता है लॉगिन और रजिस्ट्रेशन का। अगर आप फर्स्ट टाइम यूजर हैं तो आप रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे रजिस्ट्रेशन करने के लिए। और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको मल्टीपल ऑप्शंस मिल जाते हैं सिटीजनशिप के, तो आप सिटीजन पर क्लिक करेंगे। और इसके बाद फ्रेंड्स आपको नीचे देखिए Jan Aadhaar card, Bhamashah card, Facebook या गूगल, इनमें से किसी भी एक ऑप्शन की हेल्प लेकर आप अपने रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को कंप्लीट कर सकते हैं। और यहाँ पर ये चीज़ ध्यान रखिएगा, गूगल से जब आप रजिस्टर करते हैं तो उसके बाद फ्रेंड्स आपको आपका जो यूज़र नेम है वो आपकी गूगल आईडी हो जाती है। और उसके बाद फ्रेंड्स आप अपना पासवर्ड, कैसा भी पासवर्ड आप बना सकते हैं जिसमें आप अल्फा न्यूमेरिकल और अल्फ़ाबेट्स आप दोनों ही यूज़ करें। और ये ध्यान रखिए उस पासवर्ड को आपको याद रखना है। और उसके बाद ही आप अपने पासवर्ड को बनाने के बाद, एसएसओ आईडी बनाने के बाद आप फ्रेंड्स इस लॉगिन वाले सेक्शन पर क्लिक करके यहाँ से फ्रेंड्स लॉगिन कर पाएंगे। लॉगिन करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन मिलता है रिक्रूटमेंट पोर्टल का। अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिलता तो फ्रेंड्स आप अदर ऐप्स पर क्लिक करेंगे, आपके सामने जो भी आपके आइकन्स हैं वो सारे ओपन हो जाएंगे और इसमें से आपको सर्च करना होगा रिक्रूटमेंट पोर्टल, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो आपका डैशबोर्ड है ये ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको इस राइट हैंड साइड जो रिक्रूटमेंट पोर्टल है यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा। और अगर आपको यहाँ नहीं मिलता है तो आप माई एप्लीकेशन वाले सेक्शन पर क्लिक कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपको ऑनगोइंग रिक्रूटमेंट में ये ऑप्शन मिलता है और अगर आप अप्लाई कर देते हैं और फॉर्म को बीच में छोड़ देते हैं तो आपको जो ये अप्लाई का ऑप्शन है ये आपको माई एप्लीकेशन वाले सेक्शन में मिलेगा। आपको अप्लाई now पर क्लिक करना है और इसके बाद आपका जो ये फॉर्म है ये स्टार्ट हो जाएगा। तो मैंने बेसिक डिटेल पहले ही फिल कर दी है जिससे फ्रेंड्स आपको मोबाइल में दिक्कत ना आए यहाँ पर देखने में, और आप मोबाइल से भी आराम से फिल कर सकते हैं क्योंकि मेरा जो मोबाइल है मैंने लैंडस्केप मोड में रखा है जिससे ये फुल स्क्रीन पर आए। आप पोर्ट्रेट मोड में फिल करेंगे तो आपको आसानी से सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको यहाँ पर नाम, आपका फादर नेम और आपका जो मदर नेम है वो आपको फिल करना है, आपका जेंडर आपको सेलेक्ट करना है और आपका डीओबी क्या है, डेट ऑफ बर्थ, तो आप इस कैलेंडर पर क्लिक करके आपकी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर सकते हैं। एक जनवरी दो हज़ार बाईस को आपका एज काउंट होकर आ जाएगा। General category, S C, S T, O B C आपकी जो भी कैटेगरी है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर पाएंगे। और अगर आप अदर स्टेट कैंडिडेट भी हैं तो अपनी जो एक्चुअल कैटेगरी है वो ही आप सेलेक्ट करें। और ये यहाँ पर जो रिजर्वेशन है वो आपको आपके एड्रेस के बेसिस पर मिल जाता है। अगर आप पीएच कैंडिडेट है तो आप इनमें से कोई भी एक ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो आप not applicable करेंगे।
इसके बाद फ्रेंड्स अगर आपकी कोई सब कैटेगरी है तो आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो इसे ब्लैंक छोड़ें। आपका रिलीजन आपको सेलेक्ट करना है, हिंदू, जैन, मुस्लिम, पारसी जो भी है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। मैरिटल स्टेटस आपका क्या है, सिंगल है, मैरिड है, वो आपको देना है। अगर सिंगल है तो आप यहाँ पर सारे ऑप्शन ब्लैंक रहेंगे। बच्चों की संख्या आपको जीरो जीरो फिल करनी है। मैरिड अगर आप हैं तो अपने पति या पत्नी का नाम, एक से अधिक जीवित पति या पत्नी है या नहीं है, आपने शादी में दहेज लिया है नहीं लिया है, और अपने बच्चों की संख्या आपको देनी होगी एक छः दो हज़ार दो से पहले और एक छः दो हज़ार दो के बाद पैदा हुए बच्चों की संख्या। इसके बाद friends mobile number, mail ID आपकी आ जाती है। मैंने यहाँ पर मोबाइल नंबर अभी सैंपल के तौर पर फिल कर दिया है। इसके बाद आप यहाँ पर किस एरिया से बिलोंग करते हैं, अगर आप टीएसपी एरिया से बिलोंग करते हैं, शेड्यूल एरिया से बिलोंग करते हैं तो ही आप यहाँ पर यस करेंगे। अगर आप अदर स्टेट कैंडिडेट हैं या फिर नॉन टीएसपी एरिया कैंडिडेट हैं तो आप यहाँ पर नो करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर आपका एड्रेस देना है, तो फर्स्ट लाइन आपको यहाँ मैंडेटरी है। आपका स्टेट कौन सा है, किस स्टेट के आप निवासी हैं, तो जो भी स्टेट के आप निवासी हैं वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका डिस्ट्रिक्ट, सिटी, टाउन या विलेज और आपका पिन कोड। ये है फ्रेंड्स आपका कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस, मतलब आपका प्रेजेंट का एड्रेस, पत्राचार जहां से आप करना चाहते हैं। अगर आपका correspondence and permanent address same है तो आप सेम इस पर क्लिक कर सकते हैं, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री कर सकते हैं। और उसके बाद आप इस डाटा को यहाँ से नेक्स्ट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है आपकी पर्सनल डिटेल का। तो यहाँ पर आपको नेशनलिटी, आपका होम स्टेट कौन सा है, आपका होम डिस्ट्रिक्ट क्या है, ब्लॉक क्या है, तहसील क्या है, विलेज है तो विलेज क्या है, ये आपको फिल करना होगा। अगर आप इंडिया में किसी अदर कंट्री से सेटल्ड हैं तो आप उसकी जानकारी दे सकते हैं। ऐसे ही अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो आप यहाँ पर देखिए यस करेंगे तो आपको यहाँ पर सर्विस टाइप का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप कोई भी एक ऑप्शन को सेलेक्ट करें, उसकी जानकारी आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं, नहीं तो आप इसमें नो करेंगे। ऐसे ही स्पोर्ट्स पर्सन अगर आप हैं तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं, किस स्पोर्ट्स पर्सन में आप आते हैं तो आप वो सेलेक्ट करेंगे। और इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन आएगा आपकी डिटेल्स का, तो आपकी उस पर्सन टाइप से रिलेटेड जानकारी आपको फिल करनी होगी, नहीं है तो आप यहाँ पर नो कर सकते हैं। ऐसे ही अगर आप एनसीसी कैडेट इंस्ट्रक्टर हैं, एक्स प्रिजनर हैं, या फिर आप एग्जिटिंग स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं, या फिर आपकी फैमिली इनकम ढाई लाख से कम है तो आप यस कर सकते हैं। आय प्रमाण पत्र आपको शो करना होगा और ये डीवी पे शो आपको करना होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर नीचे आपको ऑप्शन दिया गया है एडिशनल कैटेगरी का, अगर इसमें से कोई ऑप्शन आपका एप्लीकेबल है तो सेलेक्ट कीजिए, नहीं तो आप उसे ब्लैंक छोड़ेंगे। उसके बाद आप नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आएगा क्वालिफिकेशन, तो सबसे पहले इस ऑप्शन पर टिक आपको करना होगा, आपको यहाँ पर टिक करना जरूरी है। इसके बाद है आपकी क्वालिफिकेशन डिटेल, तो सबसे पहले है टेंथ, तो आपको सब्जेक्ट्स के नेम लिखने हैं, आपके बोर्ड का नाम, आपका रोल नंबर, आपका परसेंटेज, आपका ईयर ऑफ पासिंग और उसके बाद आपको यहाँ पर परसेंटेज। ऐसे ही आपको ट्वेल्थ की एंट्री करनी है। ग्रेजुएशन आपने किसी भी स्ट्रीम में पास आउट किया है, आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। आपको सेम ऐसे ही अपनी यूनिवर्सिटी, रोल नंबर और आपका यहाँ पर स्टेटस सेलेक्ट करना है। अगर आप पास आउट कैंडिडेट हैं तो पास आउट सेलेक्ट कर सकते हैं और अपना ईयर और परसेंटेज देंगे। रिजल्ट अगर आपका नहीं आया है या फिर आप अपेयरिंग है तो आप इसे सेलेक्ट कर पाएंगे।
ऐसे ही आपको यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन जो दिया गया है, इसमें आपके पास देखिए कोपा है या फिर डीपीसीएस का सर्टिफिकेट है या फिर कोई भी डिग्री है, कोई भी डिप्लोमा है, कोई भी सर्टिफिकेट है, कंप्यूटर साइंस है, कंप्यूटर एप्लीकेशन में आप आवेदन कर सकते हैं, डिप्लोमा है कंप्यूटर साइंस में, ओ लेवल या हाई लेवल सर्टिफिकेट है, आरएससीआईटी है, आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। सेम अपने सब्जेक्ट का नाम, इसमें आप कंप्यूटर फिल कर सकते हैं। इसके बाद यूनिवर्सिटी, आपका रोल नंबर, अगर इसमें भी आपका रिजल्ट अवेटेड है या पेरिंग है तो आप इसे सेलेक्ट कर पाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आपको कभी भी एग्जाम देने से मना किया गया है तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं और उसके बाद आप इसमें भी नेक्स्ट करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ तक आता है आपका आइडेंटिफिकेशन एंड इंक्लोजर। तो फोटोग्राफ सिग्नेचर आपको अपलोड करना है। फोटोग्राफ फ्रेंड्स यहाँ पर 50 से 100 के भी रहेगा, सिग्नेचर 20 से 50 के भी रहेगा। तो हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही आपको ये अपलोड करना है। कोई भी शरीर पर आपके चेहरे, हाथ पैर पर कट का निशान है, कोई मोल है, कोई बर्न का निशान है, आप उसकी जानकारी दे सकते हैं। बॉडी मार्क में नहीं है तो आप नो मार्क की एंट्री करेंगे और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आता है प्रेफरेंस। तो प्रेफरेंस फ्रेंड्स यहाँ पर टोटल आपको देनी है, देखिए तीस तीस प्रेफरेंस हमने दे दी है यहाँ पर। अब कैसे देंगे तो आपको इस ऑप्शन को सेलेक्ट करना है और वहां से आप जो भी ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे ये ऑटोमेटिक आपका प्रेफरेंस में आ जाएगा। जैसे हमने इसको मान लीजिए कैंसिल कर दिया तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप इस ऑप्शन पर जाएंगे और जो प्रेफरेंस आप लेना चाहें, जैसे मान लीजिए आप इसको लेना है तो ये ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएगा। तो मिनिमम भी तीस और मैक्सिमम भी तीस, मतलब सारे ऑप्शन आपको सेलेक्ट करने होंगे और ये आप अपनी प्रेफरेंस जो भी देना चाहें वो आप दे सकते हैं। और इसके बाद आपकी जो पोस्टिंग है वो आपकी इसी मेरिट के बेसिस पर होने वाली है। इसको सेलेक्ट करने के बाद आपको नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करना है। इसके बाद आएगा आपका यहाँ प्रीव्यू सेक्शन। प्रीव्यू सेक्शन में फ्रेंड्स आपने जो भी डिटेल्स फिल की है वो ध्यान से चेक कर लें। अगर आपको लगता है कोई गलती हो गई है तो आप इसे सही कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने अभी पेमेंट नहीं किया है तो यहाँ पर पेमेंट वो वेरीफाई नहीं हुआ, तो आपको एक वेरीफाई का ऑप्शन मिल जाता है। अगर ये वेरीफाई नहीं होता 24 टू 48 आवर्स में तो आपको दोबारा से यहाँ डिक्लेयर करके पे फी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, अपने पेमेंट को कंफर्म करना है। अगर यहाँ पर आपको ग्रीन टिक देखने को मिल जाएगा, मतलब यहाँ पर फ्रेंड्स आपका थम्स अप है वो ग्रीन हो जाएगा, तो आपकी फीस वेरीफाई हो गई है और आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आपको इशू हो जाएगा। तो ये मल्टीपल आपको यहाँ पर इस तरह से ऑप्शन मिल जाते हैं। अगर फीस वेरीफाई नहीं हुई है तो आपको वेट करना ही होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर पे फी पर क्लिक करना है। पेमेंट करने के लिए आप उसके बाद ओके पर क्लिक करेंगे पेमेंट को कंफर्म करने के लिए। यहाँ पर आपकी फीस से रिलेटेड जानकारी मिलेगी और पे फी पर आप क्लिक करेंगे। ई मित्र का एग्रीगेटर सिस्टम के थ्रू आप इसमें आवेदन करते हैं, मतलब फीस को पे करते हैं। इसमें आपको मल्टीपल ऑप्शन मिल जाते हैं, नेट बैंकिंग का, एग्रीगेटर का या यूपीआई का। सबसे बेस्ट ऑप्शन है एग्रीगेटर, आप सेलेक्ट करेंगे। कोई भी एक ऑप्शन यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद पे नाउ पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपकी डाटा ओपन होगी और डाटा ओपन होने के बाद आप उसे फ्रेंड्स वेरीफाई कर देंगे। वेरीफाई करने के बाद आप कार्ड के थ्रू पेमेंट करते हैं तो क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड, नेट बैंकिंग के थ्रू करते हैं तो अपने किसी भी बैंक को आप यहां पर सेलेक्ट कर सकते हैं। यूपीआई के थ्रू करना चाहें तो यूपीआई के थ्रू भी कर सकते हैं। कोशिश कीजिए आप नेट बैंकिंग यूज करें या फिर आप कार्ड यूज करें, क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड। और इसमें फ्रेंड्स अपने कार्ड को आप सेलेक्ट कर सकते हैं, कौन सा कार्ड आपके पास है, और उसकी जानकारी फिल करने के बाद पे नाउ पर आप क्लिक करेंगे और जैसे ही आपका पेमेंट वेरीफाई होगा आप अपना फाइनल प्रिंट आउट निकालकर अपने पास रख पाएंगे फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस वीडियो हमने बात की RSMSSB के ग्राम विकास अधिकारी अड़तीस सौ छियानवे पोस्ट का ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में, और इससे रिलेटेड जानकारी आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में jobrasta डॉट कॉम पर मिल जाएगी। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.